हेलो वेलकम काईज यह वीडियो के अंदर जीटीए डेफिनेटिव एडिशन का मॉट्पैक लाया हूं आप लोगों के लिए और यह जो मॉट्पैक है इस्पेशली यह वाला मॉट्पैक उन लोगों के लिए होने वाला है जिनको ज्यादा रियलास्टिक्स ग्राफिक्स पस डेफिनेटिव एडिशन का उसके अलावा आपको ग्तिया फाइप के कुछ मेनु भी देखने के मिलेंगे अड उसके अलावा आप जो है इसके अंदर फ्रॉम दिस मेन्यू यू के चेंज यूर वैदर अलसो तो हैज यू के चेंज माइडर बाइस मॉट मेन्यू अड यू यू विल बी गैट यूस्ट वफिट तो डोंट वर्य आपको डिसक्रफिय दावनोट करना दो फाइल को एपी को एक्ट्रेक कर करके एपी को इंस्टॉल कर लेंगे एड एपी के इंस्टॉल होने के बाद में जो डेटा फाइल आपको मिलेगी यहाँ पे एक शूर आपके डेटा जो जीपियों है उसके अकोर्डिंग आप फाइल डाउनोट करें एक्ट्राइट करें फोल्डर के अंदर जाए उसको यहाँ से कट कर लीचिए एंड्रूइट डेटा में जाकर के पेस्ट कर दीचिए और सिंपल इस्टॉलेशन विचाई वोंट आपके शोई गाइस आफर देन यू और गीम बट मेक शोर विच्ट विट अपर सख्ती हो बट सम इशूज कैन भी देर सो आई हो की यू आर प्लेइंग भी नियू गेम तो जाधा बेटर रहेगा अल्धो आप लोड गीम भी कड सकते हो नो प्रॉब्लम यहाँ आप देख बहुत सारे नए amazing sources के साथ में जो की GTA 5 के साथ भी deal करेगा और आपका GTA definitive edition के साथ भी deal करेगा यहाँ पर आप दिख सकते हो आपको GTA definitive का edition देखने के लिए मिल रहा है जासे आप अपने game को load कर सकते हो यहाँ पर आप रोड रिफ्लेक्शन को देखोंगे तो वह यहाँ पर इंप्रूव हुए है लाइट यहाँ पर इंप्रूव हुए है इफ यू सी इन नाइट आपको बहुत जादा फरक देखने लिए मिलेगा आपको GTA San Andreas की जो chat menu है उसके अंदर भी बहुत सी चीज़े आपने चैनल पर क्रेश की रिलेटेड उसको देख लो प्लीज वीडियो को रेफल कर लो तो आपको जो है तोड़ा आइडिया होजागा कि आपका गेम क्यों क्रेश हो रहा है वाई यूर गेम इस क्रेशिंग और वो वीडियो देखने के बात I don't think कि आपका गेम क्रेश हो वन मौस्ट इंपोर्टन थिंग नया ग्राफिक्स मॉट पेक का जो वीडियो आने वाला है उसके अदर में आपको अच्छा ग्राफिक्स मॉट्पक जो है प्रोवाइड करने वालो तो उसके लिए stay connected and one more important thing is हमारे चैल पर 20,000 subscribers complete होने वाले है तो अगर आपने इस चनल and keep support us so for that take care yourself thank you so much for watching this video and I will see you in the next video till then bye bye